नमस्कार आगे बढ़ते हैं और दसा फल पाठ संख्यान नब्बे विशेश रूप से जो हम लोग बात कर रहे हैं वो अंतर दसा की बात कर रहे हैं और बर्तमान समय में राहों की महादसा में गूरू के अंतर दसा का फल हम लोगों को समझना है तो हम हमेशा क्या कहते हैं कि दसा दो प्रकार से फल करता है साधारन और विशिष्ट विशिष्ट फल कैसे समझते हैं जब वो कहीं इस्थित हो उसके उपर अनिग्रहों का प्रभाव हो सुबकरतरी में है पापकरतरी में है अनिवर्गों में कहा गया है उसके आधार पर जो फल समझते हैं उसको विशिष्ट फल कहते हैं और साधारन फल किसे कहते हैं, गुरु है, उम्र है, तो बेटा संतान होना चाहिए, फुत्र होना चाहिए, संतान होना चाहिए, धन होना चाहिए, मकान होना चाहिए, नोकरी लगनी चाहिए, ये इसका साधारन फल है, लेकिन आया और ये अस्टम में है, तो साधारन फलों की भी हानी होगी और साथ में बिसेश फल भी प्रभावित होगा हम आप लोगों के इसमें साइद पहले बताए होंगे अगर नहीं बताए होंगे तागे जो रेगुलर पार्ट पड़ते हैं वो हमको चर्चा कर दिजेगा हम हमेशा कहते हैं दो चीज समझ में आना चाहिए अनुकूल दसा और दूसरा है अनुकूल इस्थिती अगर ये दोनों चीज अनुकूल है तो रिजल्ट बहुत अच्छा रिजल्ट होगा कोई परशान और ये यहाँ अनुक के जगर प्रती लगा दें कि प्रती कूल दसा और प्रती कूल इस्थिती और ये रिजल्ट अब बेरियाटा देते हैं बैड लिग देते हैं अब ये साधारन समझ रखना ही चाहिए दूसरा अंतरदसानात कौन अंतरदसानात गुरू सोच लेते हैं क्या है सूपग्र है ठीक है कालपुरुस में स्वामी तु कहां का रखता है नाइंत का और ट्वेल्ट का ठीक है स्थेर कारक कहां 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 है सेकेंड का फिप्ट का नाइंत का इलेवट का इसका मतलब है कि अच्छा और बुरा बीना कहें कहीं भी स्थित है तो इन भावों का अच्छा और बुरा फल कर ही सकता है अच्छे स्थिती में तो अच्छा फल कर देगा बुरे स्थिती में तो बुरा फल करेगा अभी पत्रिका में नहीं पता हमें कहां का स्वामी तो है हमें सिर्फ ये पता है कि राहू में गुरू की अंतरदसा है और हमने ये चीज लिखा ये सभी को मालूम है ऐसा नहीं है कि जो हमारे regular पाठा के उनको मालू है अब इसके बाद बिसिष्ट फल के लिए अब साधारन फल के लिए इसको समझ करके बोल सकते हैं अब बिसिष्ट फल के लिए क्या है अंतर दसानाथ फिर वही गुरू है अब इसको पढ़ना पढ़ेगा स्वामी तो कहा का यदि तुला लगन है तो हम कह दे लिए यहां का स्वामी तो है मकर लगन है तो यहां का स्वामी तो है अब यह क्लियर हो रहा है कि यहां यह 12 का और तीसरे का स्वामी तो हम यह समझ सकते हैं 12th का और 3rd हाउस का स्वामी तो है इस्थिती कहा है कहा है कह देते हैं A vert bulb में अस्टम अब इसकी द्रिष्टी कहा है बार्वें पर है दूसरे पर ट्वेल्थ सेकेंड और फॉर्थ अर्थात इसका फल तो बाद में कर लेगा पहले इन भावों का फल तो इसको करना ही करना है तो अस्टम का फल क्या कर सकता है चोट चपेट आदी दे सकता है और ये दे सकता है लेकिन चलिए पहले इसको संज़ लेते हैं फिर आगे इसको भी तो ए्ट्स में चोट चपेट दे सकता है वादस अपने घर में फिर भी बै कराएगा सेकेंड हाउस धन ले आएगा कोई बात ने फोर्थ हाउस प्रपर्टी खरीद सकते हैं तो हमने जो कहा कि चोड़ चपेट आदी दे सकता है उसके लिए जैसे ही हमको यह पता कोई भी चीज जब आपको पता चल जाए हमको पता च चला कि दुरगटना संभव है कहां दसा से पता चला लग रहा है कि दुरगटना संभव है तब हमको क्या कर लेना चाहिए कि पत्रिका में क्या लगता है कि जातक दुरगटना ग्रस्थ हो सकता है बाई पत्रिका में साधी लिखा तभी तो साधी होगी संतान लिखा तभी तो संतान होगा नौकरी लिखी तभी तो नौकरी होगी इसी तरह से पत्रिका में क्या दुरगटना है संबब है यदि दुरगटना संबब है तो उसको कब-कब कौन-कौन सा ग्रह एक्टिव करता है और फिर ये समझना होगा कि कौन सा ग्रह सबसे ज़्यादा सबल है कि इस बार नहीं बचोगे इस बार तो गिराएंगे चोट लगाएंगे तो ग्रह की स्थिती और द्रिष्टी से यदि हमारा कोई रिजल्ट बोलने का मन करे तो उस रिजल्ट के होने की संभावना दिवन चार्ट में एक बरी चेक कर ही लेना चाहिए अगर संभावना प्रबल है तो हम प्रबलता से बोलेंगे और फिर उपाई भी बताएंगे कि यहां भाई बहुत भैंकर दुर्गटना हो सकती है आप महामिर तुझे कराई है यह सलाह जरूर देंगे लेकिन बर्तमान समय में क्या है उसको पता ही नहीं है होगा क्या होने वाला है नहीं होने वाला है या पत्रिका खैर चलिए इस पर नहीं पढ़ना चाहिए आप लोगों से आग्रह करेंगे कि दुख तो होता है लेकिन पोजेटिव एप्रोच ले करके चलें और हम लोग सीखें हमारे परिश्रम करने का मतलब सिर्फ यह नहीं है कि लोग आप हमारे पास पत्रिका पूछने आईये हमसे पढ़ने आईये यह जरूरी नहीं है जितने लोग यूटीब पे पढ़ते हैं उतने यदि हमसे पढ़ ले तो स्यथ हम पढ़ा भी नहीं सकें तो हमारा कहना है कि सबसे पहले ये जानना जरूर है कि घटना होगा या नहीं होगा और घटना होगा तो कौन सग्र है उस घटना को देने वाला होगा और जब ये असपस्थ हो जाएगा तब उसकी दसा अंतर दसा में जाकर के हमको वो चेक करना है और वो गुरू दे सकता है, शुक्र दे सकता है, यह यदि कोई सोच के बैठे हैं, कि मंगल ही देगा, यह गलत सोच करके बैठे हैं, वो दुर्गटना का कारक है, कारण नहीं है, तो यह भी से आप लोगों को समझना पड़ेगा, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि 2-4-5 मिनट और जिस दिन जैसा मूड होता हैं, उतना अच्छा आप लोगों के समक्ष बोल पाते हैं, तो इसको पढ़ते रहिए, तो बड़ा लाब मिलेगा, तो हमने कहा कि गुरू की अंत अगर उस समय हमको कोई बोलेगा कि ये तुमारे अंकल लगते हैं पाउ छूओ तो छू लेंगे, मंगल की दरसा आएगी तो देहात खीचेंगे, नहीं छूना पाउं हमें, ये छोटे-छोटे गुन भी तो दिख सकते हैं, और 25-30 साल के अमर में होगा, तब क्या चाहेंग गर हो, गारी हो, मकान हो, साधी हो, नोकरी हो, इसकी काम ना होगी, तो वो पूरा कर सकते हैं, और केंदर, त्रिकोन और लावस्तान, इसमें, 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 इसमें है तो गुड, अच्छा बोलेंगे, कोई प्राब्लम नहीं, यहां का स्वामी तो रख तो एक बात का ध्यान रखेंगे, कि यहां का स्वामित रख करके यहां बैठ गया, इसको प्रापरटी खरीदने में हमेशा परशानी होगी, घर से, घर में मन नहीं लगेगा, घर से दूर रहेंगे, दादस में मूल्तर कोन है, लेकिन काम धंदे के उपर बहुत ध्यान से काम करेंगे, उस समय पर जब अंतरदस आएं तो संभव है, कि विदेश यात्रा विदेश चले जाएं, यहां न रहें, आप कहेंगे कि बहुत अच्छे ग्रह है, मानने गुरु को नहीं, मानेंगे कैसे, द्वादसेस हैं, लेकिन दृष्टियां सूभ हैं, और जिस पर दृष्टि दे कि उस भाव का फल प्राप्त कराता है, तो गुरु क्यों नहीं कराएगा, तो विषय को समझना सरल है, लेकिन बहुत बिनैपुरुवक कहेंगे, कि बरतमान समय में न हम जितने भी बड़े बड़े आचार्ज लोगों को सुनते हैं, देखते हैं, पता नहीं कौन सा काम करता है, या किस प्रकार से उन्होंने ग्यान लिया, कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि वो जोतिस बैदिक चल रहा है, या किसी और बेवस्था से, क्योंकि सर्जगे तो यही गुरु को ही ग्रहम मानना है, बलेसिंग के लिए सनी को ही दुख देने के लिए ग्रहम मानन आपके तो समझ में आएगा नहीं और पता चला कि थोड़ा वहां से लेकर पढ़ा दिये थोड़ा यहां से लेकर पढ़ा दिये आपका सिलेवस खत्म हो जाता है लेकिन न ज्यान बढ़ता न विश्वास बढ़ता और यहां आपका दोनों चीज बढ़ेगा और वही अब गुरु यदि छटे आठमे बार्मे में बैठा हो स्वारासी का बैठा है फिर भी जी सर फिर भी मारक खंड कभी पढ़ाएंगे तो बता देंगे स्वारासी में बैठे गादस में ग्रहों आठमे में ग्रहों छटे और दूसरे में तो वो भी मारता है तो लोग पूछने भी आते हैं क्या मेरे में काल सर्दोस लगा की नहीं मेरे में नीच भंग योग बना की नहीं मेरे पत्रिका में विप्रीत राज योग बना की नहीं बड़ा तकलीफ होता है जोतिस पूछो भाई योग बना या बिगड़ा चलिए कोई नहीं आपको बताना होगा और नंबर दो और यहां बहुत प्रीथ है तो बिपरीथ रिजल्ट बताना होगा ये नहीं कि ठीक है अच्छा हो जाएगा नहीं बिपरीथ बताना पड़ेगा धन है तो जो धन है वो तो गया बापकब भी जो था वो भी बेचके खतम कर रहा है संतान नहीं हो रहा है तो संतोस्थान नहीं हो रहा है लेकिन गर्वधारन हुआ संतान हुआ एक दिन भी नहीं जिया ये विप्रीत परिणाम होने लेगे तो हमेशा से कोई भी महादसा और अंतरदसानाथ एक सब्द याद रखेगा केंद्र त्रिकोन लावस्थान में हो तो विशेश अच्छे परिणाम की उम्मीद रखें और छे आड़ बारा में हो तो साबधानी से समझाए छे आड़ बारा में यदि बहुत पिडित हो तो विप्रीत रिजल्ट बताए और यदि केंद्र त्रिकोन लावस्थान में बहुत पिडित हो तो साधारन रिजल्ट बताए और रिजल्ट ग्रह अपने गुन सरूप के अंसार ही करता है सरल हो गया ना तो इतना ही सरल और हर चेप्टर में न कुछ न कुछ नया चीज देते रहता है पढ़ाते दसा फल ही हैं लेकिन फिर कहां से क्या पढ़ाते हैं ये आप लोगों को समझना है और जो रेगुलर पढ़ते हैं उनको समझ में आता है मैं कहूंगा कि यदि आपके समझ में आता है तो लोगों को समझने का भी अवसर दीजिए और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और क्रम से पाठ को पढ़िए ये हमेशा से ध्यान रखना है मैं प्रारंभ में भी बोलता हूँ और अंत में भी बोलता हूँ कि क्रम अगर तूट गया तब फिर आपको उसी गुरुजी को ढूरना पढ़ेगा जो आपको नीच भंग बताएगा और विप्रीत राजी ओगा और कालसर्प दोस और अंगारक दोस बताएगा वहीं फिर आपको शिक्षा मिल लेनी पड़ेगी इसलिए यहाँ क्रम नहीं तूटना चाहिए आज इतना ही आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद